Good afternoon plus one B class. आज का हमारा टॉपिक है अकाउंट्स के rules according to double entry system. जैसे कि बेटा आपको हमने पहले वीडियो में बताया था कि जो जितनी भी बिजनेस की ट्रांजैक्शंस हैं उसको अकाउंट्स में तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। Personal account, personal account, number two real account and number three nominal account. जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं बिज अकाउंट्स में, जितने भी लेन देन हैं, वो सारी की सारी ट्रांजैक्शन इनमें से किसी ना किसी अकाउंट में वो जाती हैं और इन सब के अकाउंट्स के अलग-अलग रूल्स हैं। उन रूल्स के अकॉर्डिंग वो ट्रांजैक्शन जिस अकाउंट में भी जाएगी उसके अकॉर्डिंग ही उसमें रूल लगेंगे और हम जनरल एंट्री अपनी ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे। ओके, रिकॉर्ड कैसे करना है वो हमने मेन बात सीखनी है। अब बात आती है सबसे पहले पर्सनल अकाउंट की। पर्सनल अकाउंट में क्या हो, इसका क्या रूल है? Debit the receiver, debit the receiver and credit the giver. कहने का मीन्स कि जो पर्सन कुछ रिसीव कर रहा है उसे डेबिट कर दो और यदि वो पर्सन कुछ किसी को दे रहा है तो उसे क्रेडिट कर दो। ओके, अब बात आती है, आपको बताना है कि डेबिट और क्रेडिट ये क्या है। बेटा डेबिट और क्रेडिट किसी भी अकाउंट के टू साइड्स हैं, एक डेबिट और एक credit, according to double entry system. Double entry system के अकॉर्डिंग सारी की सारी ट्रांजैक्शंस टू पार्ट्स में रिकॉर्ड होती हैं, एक डेबिट साइड और क्रेडिट साइड। तो उसके अकॉर्डिंग हर एक अकाउंट में जितने वो भी ट्रांजैक्शंस आएंगी वो डेबिट भी होएंगी और क्रेडिट भी होएंगी। वो कैसे? फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं goods purchased from Ram. Here Ram is the personal account. ये किसके अंदर आता है? Personal account.
ओके, हमने गुड्स को परचेज किया राम से, Ram is the personal account. हमने राम से परचेज किया है तो देन राम क्या हुआ? गिवर। तो हमने ये बताया कि गिवर को क्या करते हैं? क्रेडिट। इसलिए जो हम यहाँ पे राम क्या होगा? क्रेडिट। ओके, क्रेडिट की शॉर्ट फॉर्म है सी आर। राम यहाँ पे क्या हो गया? क्रेडिट, क्योंकि वो गिवर है। नाउ सेकंड लेते हैं, गुड्स सोल्ड टू श्याम। अब यहाँ पे श्याम पर्सनल अकाउंट है, ये क्या है हमारा? पर्सनल अकाउंट में जी जाएगा। और यहाँ पे फिर हमें चेक करना है कि जो श्याम है, है तो ये पर्सनल अकाउंट के अंदर, मगर ये रिसीवर है या गिवर। अब इस कंडीशन में श्याम को हम गुड सोल्ड कर रहा है बिजनेसमैन, तो श्याम क्या है? रिसीवर। तो इस केस में श्याम हमारा रिसीवर है, इसलिए वो होगा डेबिट। यहाँ पे श्याम को क्या करेंगे इस ट्रांजैक्शंस के अकॉर्डिंग? डेबिट। और यहाँ पे राम को क्या करेंगे? क्रेडिट। तो ये हमारा रूल हुआ पर्सनल अकाउंट का, किसी भी ट्रांजैक्शंस के अंदर यदि पर्सन का नाम आता है और वो पर्सन यदि रिसीवर है तो उसे डेबिट कर दो, यदि वो गिवर है तो उसे क्रेडिट कर दो। ओके, नाउ हम लेते हैं real account. Real account and nominal account ये किसके अंदर आते हैं? इम्पर्सनल अकाउंट। आपको चार्ट बनाकर पहले हमने बताया था, इम्पर्सनल अकाउंट के अंदर आते हैं। तो बेटा रियल अकाउंट इसके अंदर क्या आते हैं? सारे ऑल एसेट्स आते हैं, यह बताया गया आपको ऑल एसेट्स। और यदि ट्रांजैक्शंस के अंदर एसेट आ रहा है तो हमने वो, वो जो एसेट है वो किसके अंदर आएगा? रियल अकाउंट के अंदर। तो रियल अकाउंट का रूल लग जाएगा एसेट के लिए। तो इसमें रियल अकाउंट के अंदर क्या रूल है? Debit what comes in, debit what comes in and credit what goes out. कहने का मीनिंग कि यदि वो एसेट हमारे बिजनेसमैन के पास बिजनेस के अंदर आ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो उसे डेबिट कर दो। यदि वो एसेट डिक्रीज हो रहा है, बिजनेस से जा रहा है, तो उसे हम क्रेडिट कर दो। ओके, हम इसकी एग्जांपल लेते हैं।
Building purchased building purchased यहाँ पे बिल्डिंग क्या हमारा एसेट पहले आपको सबकी पहचान करवाई है कि व्हाट इज़ एसेट सब बताया एसेट क्या है, इसके कितने टाइप्स हैं। ओके तो अब बिल्डिंग हमारा एसेट है। तो जहाँ पे एसेट है तो रियल अकाउंट के अंदर आएगा। फिर चेक करो कि जहाँ पे एसेट कम्स इन है जहाँ गोज आउट है। एसेट क्या है हमारा? कम्स इन जब परचेज करेंगे तो ये बिज़नेस के पास आएगा इंक्रीज होगा। कम्स इन है, ये इंक्रीज हो रहा है। तो फिर जो आ रहा है उसे हम क्या बोलेंगे? डेबिट तो इस ट्रांजैक्शंस के अंदर ये building purchase it is the transaction ये एक ट्रांजैक्शन है। कौन सी ट्रांजैक्शन? बिज़नेस ट्रांजैक्शन हमने ओनली बिज़नेस ट्रांजैक्शंस ही लेनी है। तो बिज़नेस ट्रांजैक्शंस के अंदर जो ये बिल्डिंग है, ये कम्स इन है। तो कम्स इन को क्या करते हैं? Debit debit what comes in and credit what goes out तो बिल्डिंग क्या होगी अब? डेबिट सेकंड हम लेंगे, मान लो हमने किया कि हमने अपना जो प्लांट है लगाया हुआ था, प्लांट एंड मशीनरी जो हमारे पास है, वो हमने बेच दी। Plant and machinery sold. Okay, और इसमें ये एसेट है। तो यहाँ पे एसेट क्या है हमारा? डिक्रीज हो रहा है, गोज आउट हो रहा है। तो गोज आउट वाले एसेट को क्या करना है? क्रेडिट। ओके, जब तो एसेट हमारे पास आ रहा है, बिज़नेस के अंदर कम्स इन हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो वो डेबिट हो जाएगा। और यदि वो गोज आउट है, डिक्रीज हो रहा है, तो वो क्रेडिट हो जाएगा। तो आपको ये पता चला कि पर्सनल अकाउंट के अंदर जब कोई पर्सन का नेम आता है तो उसके लिए रूल क्या अप्लाई करना है कि that person is receiver और गिवर। यदि कोई एसेट आता है तो उसके लिए आपने थिंक करना है कि that asset is comes in और गोज आउट। अब बात करते हैं नॉमिनल अकाउंट की। नॉमिनल अकाउंट के अंदर हमने बताया था कि क्या आता है, ऑल एक्सपेंसेस एंड इनकम्स आती हैं, ये बताया था आपको पहले। अब बात करते हैं इसका नॉमिनल अकाउंट के अंदर जो हमारे पास एक्सपेंसेस और इनकम्स आएँगी, एक्सपेंसेस की क्या एग्जांपल्स हैं, इनकम्स की क्या एग्जांपल्स हैं, वो सब हम बता चुके हैं। तो इसका क्या रूल है? Debit all the expenses and losses, जितने भी लॉस हम बिजनेस में होते हैं उन सब एक्सपेंसेस को, खर्चों को और लॉसेस को क्या करते हैं? Debit and credit all the Incomes and gains. जो भी हमें इनकम्स होएँगी बिज़नेस में, जो भी प्रॉफिट्स होएँगे बिज़नेस में, उसको क्या करेंगे? क्रेडिट। तो बेटा फॉर एग्जांपल हम लेते हैं सैलरी पेड। सैलरी बिज़नेस के लिए एक्सपेंसेस है। Okay, this is the expenses. Expenses क्या करते हैं? डेबिट। इसलिए सैलरी पेड के अंदर सैलरी क्या किया जाएगा? डेबिट। जब आपको इसके रूल्स अंडरस्टैंड हो गए और आपको ये रिकॉग्नाइज हो गई कि पर्सन कौन से होते हैं, रियल अकाउंट में एसेट्स कौन से होते हैं, नॉमिनल अकाउंट के अंदर एक्सपेंसेस और इनकम्स कौन सी होती हैं, उन सबको पहले आपने रिकॉग्नाइज करना है, अच्छे से आपको पहचान करनी है और रूल्स आपको लर्न करने हैं, तो ही आप आगे ट्रांजैक्शंस की रिकॉर्डिंग हम सीख पाएँगे। सेकंड हम लेते हैं commission received. Commission received, commission हम रिसीव कर रहे हैं, हम कुछ भी सोल्ड करते हैं, हम बिजनेस में मान लो कमीशन रिसीव हुई है, तो कमीशन क्या हमारी इनकम, तो इनकम के लिए क्या रूल लिखवाया है? Credit all the incomes and gains. तो इसलिए जहां पे कमीशन क्या की जाएगी? क्रेडिट। ओके, आपको इन तीनों की रूल्स अंडरस्टैंड करने हैं कि जितने भी एक्सपेंसेस और इनकम्स हैं, एक्सपेंसेस को डेबिट और इनकम्स को क्रेडिट। ओके, पर्सनल अकाउंट में पर्सन्स आते हैं, वो पर्सन अकाउंट कितने तरह का होता है उन सब के बारे में आपको ऑडियो भेज चुकी हूँ, फिर से भेज देंगे, मगर आप सब ने इसको अंडरस्टैंड करना है और कोई डाउट हो तो मुझे आप लोग पूछ सकते हो। Thank you.